पर लिए है 500 ग्राम शकरकंद और ये मार्केट से ही लाए हुए हैं क्योंकि हमारे घर में तो होते नहीं है, इसलिए मार्केट से मैंने 500 ग्राम शकरकंद लाए हैं। अब ये जो शकरकंद है, इन्हें हमें पहले उबालना नहीं है, इसके पहले हमें छिलके उतार लेना है। तो सारे जितने भी हमारे शकरकंद है, इसके हमें छिलके उतार लेना है। वैसे छिलके तो हम लोग उबाल कर भी निकाल सकते हैं, लेकिन मैं आज आप लोगों से एक अलग ही तरीका शेयर करने वाली हूँ, इसलिए हमें सबसे पहले इसके छिलके उतार लेना है। तो चलिए देखते हैं हमारे सारे शकरकंद के छिलके उतर चुके हैं और जब हमारे सारे शकरकंद के छिलके उतर चुके हैं तो अब हमें इनके करना है छोटे छोटे टुकड़े, मतलब एक शकरकंद के हमें चार से पाँच टुकड़े कर लेना है। मतलब जितना बड़ा हमारा शकरकंद रहेगा उसके हिसाब से हमें इसके टुकड़े कर लेना है। तो अभी आप ये देख रहे हैं कि मैं बारीक बारीक छोटे छोटे टुकड़े कर रही हूँ। जब हमारे सारे इसके टुकड़े हो जाएंगे उसके बाद में हमें एक कटोरे में लेना है पानी और पानी में इसे डुबा कर लगभग दो मिनट के लिए हमें छोड़ देना है, ताकि इसमें जो अंदर जो हमारे कटा हुआ भाग है अंदर तक इसका पानी जाना चाहिए। तो बस ये मेरे सारे टुकड़े कट कर रेडी हो चुके हैं और ये पानी मैंने ले लिया है और इसमें हमें दो मिनट तक रखना है और उसके बाद में एक चलनी में या फिर प्लेट में हमें इसे सारे टुकड़ों को धुल कर निकाल लेना है। मैंने पहले शकरकंद को नहीं धुला था, इसलिए मैं बाद में धुल रही हूँ। और धुलने का भी बाद में एक कारण है कि हमारे जब शकरकंद हम लोग पकाएंगे तो इसमें हमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए हमें पानी से पहले ही धुल के निकाल लेना है। अब हमने इसके लिए लिया है एक सिल्वर कॉइन, जो रोटी वगैरह हम लोग फोल्ड करके रखते हैं या मतलब टिफ़िन में लेकर जाते हैं, बस वही सिल्वर कॉइन है ये। मेरा थोड़ा सा अभी बरसात की वजह से थोड़ा सा ख़राब टाइप का, मतलब उसका जो कलर है वो निकल चुका है, लेकिन काम तो हमारा इसमें भी हो ही जाएगा। तो बस ये इस प्रकार से हमें सारे टुकड़ों को फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद में हमें एक cooker का डिब्बा लेना है और उसमें सारे टुकड़ों को इसी प्रकार से फोल्ड करके हमें रख देना है। जब हमारे सारे शकरकंद फोल्ड हो जाएंगे उसके बाद में हमें लेना है एक cooker और cooker में हमें डाल देना है एक गिलास पानी, क्योंकि ये हमारे सारे फोल्ड हो चुके हैं और इसके इसके ऊपर ढक्कन भी हमें ढक के रखना है। तो ये मैंने cooker ले लिया है और इसमें एक गिलास पानी डालने के बाद में cooker का ढक्कन डिब्बा हमें इसमें रख देना है और डिब्बा रखने के बाद में ढक देना है और फिर इसका ढक्कन हमें लगा देना है, सीटी हमें नहीं निकालना है।
इसमें जब हमारा ढक्कन लग जाएगा तब हम लोग gas पे इसे तेज़ आंच पे दो सीटी लगाएंगे और बस पाँच मिनट भी नहीं लगता है दो सीटी आने के लिए gas पे। तो बस दो सीटी लगाकर हमें इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। उसका cooker भी ठंडा हो चुका है। अब देखते हैं हम लोग कि हमारे जो शकरकंद है ये पके है या नहीं। तो चलिए देखते हैं इसे निकाल कर, और बहुत ही टेस्टी भी दिख रहे हैं और बहुत जल्दी हमारे दो मिनट में ही पूरे शकरकंद बनकर रेडी हो चुके हैं। दोस्तों अभी आप ये देख रहे हैं, मैं सारे शकरकंद को निकाल ले रही हूँ क्योंकि अभी ये है गरम। cooker तो हमारा ठंडा हो गया था, लेकिन अंदर जो हमने शकरकंद फोल्ड करके मतलब पैक करके जो रखे थे वो अभी उबल कर तो रेडी हो चुके हैं, लेकिन ये बहुत गर्म है तो इसे भी हमें थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। हमारे शकरकंद ठंडे हो रहे हैं तब तक रही हूँ चम्मच से कि कितने आसानी से पूरे पककर रेडी हो गए हैं। और।